Hello student, free Indian coaching में आप सभी का स्वागत है। तो आज बात करते हैं अर्धवार्षिक परीक्षा 2021 कक्षा नौवीं हिंदी का पेपर। ठीक है, तो अभी आपका तीन तारीख यानी कि तीन फरवरी को हिंदी का पेपर होने वाला है, अर्धवार्षिक पेपर। तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे जो कि आपका सिलेबस अर्धवार्षिक के लिए निश्चित किया गया है कि पद्यखंड से आपके नौ और दस अध्याय आएंगे, गद्यखंड से एक और दो अध्याय और ब्रजकोश पूरा रहेगा। तो इन सभी का आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दिया जाएगा जो कि आपके कल के पेपर में यानी कि आपका जो दो फरवरी को पेपर होने वाला है उसमें सभी आएंगे। अभी मैंने आपको कक्षा ग्यारहवीं वालों के लिए जो हिंदी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताए थे वे पूरे आज के पेपर में पूछे गए हैं, इसलिए आप कक्षा नौवीं में हो तो हिंदी का पेपर के लिए आप पूरी तैयारी इस video में कर सकते हो। जो भी क्वेश्चन होंगे खास इंपॉर्टेंट होंगे, इसलिए आप सभी क्वेश्चनों को याद करना करना है, कोई भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पद्यखंड की बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं सभी को लिखते जाइए। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कांटे कम से कम मत बो का, का आशा है। ठीक है, जीवन का सच क्या है, जीवन मार्ग में कांटे और कलियां क्या है, ये सभी क्वेश्चन अभी से रट लीजिए, कल के पेपर में आने वाले हैं। कांटे कम से कम मत बो कविता का केंद्रीय भाव लिखिए। झोपड़ी में ही हमारा देश बसता है से क्या आशा है। कवि ने शहरवासियों को वासना का सांप क्यों कहा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि भवानी प्रसाद मिश्र को घर की यादें क्यों आ रही हैं। इसके बाद है, दीनता की उपासना से क्या आशा है। इसके बाद है, बंधी हुई जंजीर किस गले के आभरण, किस गले में आभरण का रूप धारण करती है। इसके बाद कवि ने वासना के पहले कौन कौन से विशेषण प्रयुक्त किए हैं और क्यों। स्वाधीनता और पराधीनता में अंतर लिखिए। देखिए सभी क्वेश्चन अभी से आप याद कर लीजिए, कल पेपर में आने वाले हैं। इसके बाद गद्यखंड के प्रश्न उत्तर देखते हैं। इसमें आपके अध्याय एक और दो शामिल किए गए हैं, तो अध्याय एक और दो से ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी जी के अनुसार भारत के लोगों दूसरे धर्मों को किस रूप से स्वीकार करते थे। इसके बाद क्वेश्चन है आपका, स्वामी जी के अनुसार शीघ्र ही प्रत्येक धर्म की पताका पर क्या लिखा मिलेगा। इसके बाद है, भारत में जन्म लेने पर स्वामी विवेकानंद जी को क्यों अभिमान है। इसके बाद है, शुद्धता, पवित्रता और दयाशीलता के विषय में स्वामी जी ने क्या कहा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी हिंसा से क्यों भरती जा रही है, कोई दो कारण लिखिए। ठीक है, इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक छः जिसमें आपके अति लघुत्तर प्रश्न शामिल किए गए हैं। साहसी मनुष्य किस प्रकार के सपने देखता है, लहरों पर तैरने वालों को क्या मिलता है। रामधारी सिंह दिनकर के अनुसार जिंदगी में लगाने वाली पूंजी कौन सी है। तो ये आपके अति लघुत्तर प्रश्न इसमें है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक सात।
तो प्रश्न क्रमांक सात में जिंदगी की कौन कौन सी दो सूरतें हैं समझाइए, साहसी मनुष्य की क्या पहचान है। तो इसमें से मैंने आठ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे हैं, इसलिए आप इन सभी को याद कर लीजिए। यदि आप इन सभी को याद कर लेते हैं, इसके बाद अभी आपके पास टाइम बचता है तो अदर क्वेश्चन भी याद कर लेना है, लेकिन इनको सबसे पहले याद करना है, ठीक है। तो आपके पहले गद्यखंड के बताए गए थे, ठीक है, फिर पद्यखंड के भी हो गए, गद्यखंड के भी हो गए। इसके बाद देखते हैं ब्रजकोश। तो ब्रजकोश में से क्या पढ़ना है वो भी देख लेते हैं। तो ब्रजकोश में से कोई निश्चित नहीं किया गया है, इसलिए ब्रजकोश आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। पूरा आप देख लीजिए, छोटी छोटी कहानियाँ प्रकार के पार्ट दिए गए हैं, छोटी छोटी कहानियाँ हैं उसमें और उसके आंसर बताना है, तो आप देख लीजिए। उसमें से मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर भी रख दिए हैं, तो इनको भी आप पढ़ लीजिए और ब्रजकोश को आप ध्यान से पूरा पढ़ लीजिए, उसमें से बहुत ही ईजी क्वेश्चन आएंगे, आप आसानी से कर लोगे, इसलिए आप उनको भी पढ़ लेना। और उसमें से मैंने क्वेश्चन कुछ छाँट कर यहाँ पर लिख दिए हैं, तो इन क्वेश्चनों को भी आप देख लीजिए। हकीकत में किस्मत किसे कहते हैं, जो अपनी किस्मत रचते हैं उन्हें क्या कहते हैं, अंतरिक्ष यात्री कौन होते हैं, अंतरिक्ष यात्री की उम्र क्या होनी चाहिए, इस प्रकार के क्वेश्चन आपके ब्रजकोश में होंगे, ठीक है। ब्रजकोश में से समानार्थी तत्भव शब्द भी पूछे जाएंगे, उसी में से खालिस्तान आएंगे आपके। भारत के अंतरिक्ष केंद्र का नाम क्या है, ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा अंतरिक्ष संस्थान कहाँ है, ये सभी आपके चैप्टर में दिए गए हैं वहाँ पर, तो आप देख लेना अच्छे से ब्रजकोश को, वहीं से खालिस्तान भी बनेंगे कि सूरज का खालिस्तान चारों ओर बिखरा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए तेज दिया है और तेज दिया है, दोनों तेज दिए है, लेकिन यहाँ पर बिंदी रखी है, तो दोनों में से आपको सही बताना है कि सही आंसर कौन सा होगा। और यहाँ पर देखिए आजकल खालिस्तान बहुत ख़राब है, तो जमाना और जमाना देखिए दो प्रकार का लिखा है, यहाँ पर बिंदी रखी हुई, तो इस प्रकार के आपके खालिस्तान भी आएंगे। तो आप ब्रजकोश को पूरा देख लीजिए और जो भी गद्यखंड और पद्यखंड के मैंने प्रश्न उत्तर बताए हैं उन सभी को आप याद कर लीजिए, ध्यान से याद करना है, सभी को छोड़ना नहीं है, आपके पेपर में आएंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और अभी आप चैनल पर नए हो तो यार इसे सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना और वीडियो को लाइक भी कर देना, अपने दोस्तों में से यार ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना है। Thank you.